Bhishma Pitamah, जिन्हें Bhishma या Bhishma Devavrata के नाम से भी जाना जाता है, भारतीय महाकाव्य Mahabharat के एक प्रमुख पात्र थे। वह राजा Shantanu और नदी देवी Ganga के पुत्र थे। Bhishma असाधारण गुणों से संपन्न थे और उन्हें अपने समय के महानतम योद्धाओं में से एक माना जाता था। हालांकि उन्होंने अपने ऊपर एक शक्तिशाली श्राप भी लिया। Bhishma के श्राप की कहानी उनके पिता राजा Shantanu से मिलती है। Shantanu को Satyavati नाम की एक सुंदर स्त्री से प्रेम हो गया, जो एक मल्लाह की बेटी थी। फेरीवाला एक शर्त पर Shantanu को Satyavati से विवाह करने की अनुमति देने के लिए सहमत हो गया कि उनके मिलन से पैदा होने वाले किसी भी बच्चे को Shantanu के सबसे बड़े पुत्र Bhishma के बजाय सिंहासन का उत्तराधिकारी होगा। Shantanu Satyavati के लिए अपने प्यार और अपने सबसे बड़े बेटे Bhishma के लिए अपने प्यार के बीच फटे हुए थे, जो सिंहासन के लिए अगली पंक्ति में थे। निर्णय लेने में असमर्थ Shantanu मार्गदर्शन के लिए Bhishma के पास गए। Bhishma ने अपने पिता की खुशी के लिए समर्पित होने के कारण ब्रह्मचर्य का एक गंभीर व्रत लिया, कभी शादी न करने या बच्चे पैदा करने का वादा किया। इस प्रकार यह सुनिश्चित किया कि सिंहासन के लिए कोई प्रतिस्पर्धा नहीं होगी। Bhishma की प्रतिज्ञा ने उनके पिता को प्रसन्न किया और Shantanu ने Satyavati से विवाह किया। उनके दो पुत्र थे, चित्रांगदा और विचित्रवीर्य, जो सिंहासन के उत्तराधिकारी बने। हालांकि Shantanu के दोनों पुत्रों की अकाल मृत्यु हो गई, जिससे राज्य का कोई उत्तराधिकारी नहीं बचा। वंश को जारी रखने के लिए Satyavati ने Bhishma से विवाह करने और बच्चे पैदा करने का अनुरोध किया। Bhishma ने मना कर दिया, क्योंकि उन्होंने ब्रह्मचर्य की शपथ ली थी। हताशा में Satyavati ने व्यास नाम के एक ऋषि की मदद मांगी, जो Bhishma के सौतेले भाई थे। व्यास नियोग नामक एक प्रथा के माध्यम से विचित्रवीर्य की विधवाओं के साथ पिता बच्चों के लिए सहमत हुए। Bhishma ने विधवाओं अंबिका और अंबालिका को व्यास के पास लाकर इसकी सुविधा प्रदान की। हालांकि मुठभेड़ के दौरान अंबिका ने डर के मारे अपनी आंखें बंद कर लीं और अंबालिका का चेहरा पीला पड़ गया। परिणामस्वरूप उनके बच्चे धृतराष्ट्र और पांडु क्रमशः अंधे और पीले पैदा हुए। जब Satyavati को इस बारे में पता चला तो वह निराश हो गई और उसने व्यास से अनुरोध किया कि वह एक बार फिर अंबिका की बड़ी दासी नामक एक दासी के साथ प्रयास करे। इस बार अंबिका ने अपनी दासी को भेजा, जो शांत और स्थिर थी। फलस्वरूप उनके पुत्र विदुर का जन्म हुआ, जो बुद्धिमान और सदाचारी था। जब Bhishma को इन घटनाओं का पता चला तो उन्होंने दुर्भाग्यपूर्ण परिणामों के लिए खुद को जिम्मेदार महसूस किया।
क्योंकि उन्होंने खुद सिंहासन नहीं लिया था और अपने पिता की खुशी के लिए ब्रह्मचारी रहे थे। अपने गहरे पछतावे और अपराध बोध में उन्हें ऋषि वशिष्ठ ने श्राप दिया था कि उन्हें शांति नहीं मिलेगी और जब तक वह नहीं चाहेंगे तब तक मृत्यु उनसे दूर रहेगी। इस प्रकार Bhishma को अविश्वसनीय दीर्घायु और अपनी मृत्यु के क्षण को चुनने की शक्ति का आशीर्वाद मिला था, लेकिन वह चुने हुए समय तक अपने तीरों के बिस्तर में पीड़ित रहे। Bhishma का श्राप उनके द्वारा किए गए कठिन विकल्पों का परिणाम था और इसने Mahabharat महाकाव्य में उनके चरित्र में एक दुखद आयाम जोड़ दिया। Mahabharat के दौरान Bhishma एक महत्वपूर्ण व्यक्ति बने रहे, जो आने वाली पीढ़ियों का मार्गदर्शन और सलाह देते थे। उन्होंने महान कुरुक्षेत्र युद्ध में कुरु साम्राज्य की ओर से बहादुरी से लड़ाई लड़ी, अपने असाधारण कौशल और धार्मिकता के प्रति अटूट प्रतिबद्धता का प्रदर्शन किया। आखिरकार Bhishma ने उचित समझे जाने पर युद्ध के मैदान में मरने का फैसला किया और उनके गुजरने से एक महत्वपूर्ण मोड़ आया।